Class 10th polynomial chapter के एक और क्वेश्चन है। If alpha and beta are the zeros of the polynomial f x equal to six x square plus x minus two, then find the value of alpha by beta plus beta by alpha. अब ये देखो, इसका तो एक करने का तरीका है कि पहले जीरोज फाइंड आउट करें और उसको वैल्यू को यहाँ पर ले जाकर पुट कर दें, लेकिन ये प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा लेंदी हो जाएगा। तो आसान तरीका क्या है, तो देखो हमें क्या पता है, सम ऑफ जीरोज और कोएफिशिएंट के बीच का रिलेशन पता है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोज और कोएफिशिएंट के बीच का रिलेशन पता है। इसी चीज़ का यूज करके हम करेंगे। कैसे करते हैं उसको देखो, देखोगे अल्फ़ा बाई बीटा है प्लस बीटा बाई अल्फ़ा, अगर मैं इसका एलसीएम लूँ क्या आएगा, अल्फ़ा बीटा, बीटा से बीटा कैंसिल, अल्फ़ा बचेगा, alpha into alpha alpha square plus same ऐसे ही अल्फ़ा से alpha cancel, beta beta into beta beta square. अब यहाँ पर मैं एक आइडेंटिटीज यूज करूँगा, थोड़ा देखोगे ध्यान से। मैं क्या करता हूँ, ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर बना रहा हूँ, ए प्लस बी जैसे मिलेगा यानी सम ऑफ जीरोज मुझे मिल गया, तो मैं क्या करूँगा alpha square plus beta square, लेकिन वो चीज़ बनाने के लिए मुझे टू अल्फ़ा बीटा चाहिए, तो मैं टू अल्फ़ा बीटा ला देता हूँ। अब टू अल्फ़ा बीटा तो ला दिया, तो ये तो था नहीं, तो इसको क्या करना होगा, माइनस भी करना होगा ताकि इसका इफेक्ट पूरे क्वेश्चन, पूरे इस polynomial पे कोई भी इफेक्ट ना हो, बाई अल्फ़ा बीटा। तब अगर ध्यान से देखोगे तो two alpha beta minus two alpha beta cancel हो जा रहा है, ये एक्चुअल में यही है, इसी को दूसरे फॉर्म में लिखा गया है। अब यहाँ देखो alpha square plus beta square plus two alpha beta को मैं लिख सकता हूँ अल्फ़ा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta by alpha beta. तो देखो इसी को तो मैं इस फॉर्म में कर दिया, ठीक, तब इस फॉर्म में कर दिया। अब मुझे केवल क्या चाहिए, तो अल्फ़ा प्लस बीटा चाहिए और अल्फ़ा बीटा चाहिए, तो सम ऑफ जीरोज और product of zeros, sum of zeros हमें पता है क्या होता है, माइनस बी बाई ए, यानी minus coefficient of x by coefficient of x square. तो जब यहाँ पे मैं रफ में यहाँ पे करके दिखाता हूँ, उसको करने की जरूरत नहीं, डायरेक्ट वैल्यू पुट कर सकते हो, ठीक है। तो अल्फ़ा प्लस बीटा क्या होगा, माइनस बी बाई ए, तो माइनस कोफिशिएंट ऑफ एक्स यानी कि वन है by x coefficient of x square यानी सिक्स है। अल्फ़ा प्लस बीटा क्या हो गया, minus one by six. Alpha beta calculate कर लेता हूँ, ये क्या होता है, constant term by coefficient of x square यानी माइनस टू बाई सिक्स, यानी कि सॉल्व करोगे तो माइनस वन बाई थ्री। बस इस वैल्यू को पुट कर देते हैं, तो alpha plus beta minus one by six उसका स्क्वायर हो गया, माइनस टू अल्फ़ा बीटा क्या आ गया, minus one by three divided by minus one by three. अब बस इसको कैलकुलेट कर लो, देखो जब यहाँ पर क्या किया, इसको अलग से सॉल्व कर रहे हैं तो ये आ गया, ये वैसे के वैसे ही चल रहा है, ठीक है। सॉल्व करोगे twenty five by thirty six divided by minus one by three, तो इसका मीनिंग क्या निकल रहा है, मीनिंग निकलेगा उसके हिसाब से लिखोगे, ठीक है। तो क्या निकला, twenty five by thirty six divided by minus one by three, तो क्या हो जाएगा twenty five by thirty six into three by minus one, तो ये ट्वेल्व माइनस नीचे नहीं लिखते हमेशा ऊपर जाता है, तो minus twenty five by twelve, ये आ गया मेरा वैल्यू किसका, जो कैलकुलेट करना था, क्या कैलकुलेट करना था, alpha by beta plus beta by alpha, तो ये कितना आ गया minus twenty five by twelve. इसी के साथ ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक यू।